पूरा कम्प्लीट हो जाएगा जो पिछला वीडियो था हम अलड़ी कर चेके और यहां पर हम टीशू करने वाले हैं थोड़ा सा डीले हो गया है पर क्योंकि एप की जो तैयारी हो बहुत जोर शोर से चल रही है तो अगर तुम लोग ने भी तक 50,000 सब्सक्राइबर जल्दी से इट नहीं करवाएं तो भाई जल्दी करवाद हो ठीक है और अगर तुम लोग नए हो तुमको नहीं पता है इस चैनल के पर क्लास 9 है वो अच्छी चीज मिस करदोगा अगर तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो तो सब्सक्राइब कर लो फटावट लाइक करदो नहीं इस वीडियो को और तार्गेट रखते है फटावट 1,000 लाइक कर दो विदिन देन नेक्स 24 आर्स तो फटावट लाइक कर दो प्रीमेर चलते- वेबसेट के अपर तो slides की जो link से हो तुमको मिल जाएगी या फिर community post नपता चल जाएगा या फिर instagram पर update कर देजएगा और साथ में telegram पर भी कर जाएगा तो अगर तुम instagram पर या फिर telegram पर follow नहीं करते हो पढले.in को तो जाके देखें ना हो कि भाई tissues होता क्या है बहुत simple सी चीज है बहुत ही simple सी चीज है देखो मैंने क्या बता तुम लोगों कि जो cells होती है वो cells जब अब जैसे cells जो cells क्या होती है एक structural or fundamental unit of life जो सबसे चोटी unit of life की वो क्या होती है cell अब जो cell है उसके साथ में सबसे अच्छी बात यह है कि हम अलग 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 देखो cell एक टाइप की तो होती है धेरो टाइप की होती है तो भाई अलग अलग टाइप की जो cells है जिसे मानलों कोई मानलों 50 cells से एक टाइप की तो मैंने उनको जोड़ दिया उसे 50 तो नहीं है उसे 1000 लगती है ठीक है पर आपने 50 cells को उने एक साथ जोड़ दिया तो वह एक टिश्यू बन जाग आप देखो cell जो है वो इंडिविजली अकेल बैट के तो कुछ काम करना है तो बहुत सारी cells एक तरीक की जोड़नी पड़ ठीक है और उसके बाद में फिर जाके वो कुछ function कर सकते हैं तो यह जो cells की एक प्ता होती है यह जो मतलब बहुत सारी cells same type की cells अलग-अलग नहीं सेम टैप की cells जैसे कि मालो किसी जैसे मालो कि अगर हम games की बात करें और अलंबिक की बात करें तो भाई होकी खेल जाले जो प् ठीक है मालों लेट से किसी runner को डाल दो athlete को डाल दो तो वो काम नहीं हो पाएगा तो same type की cells जब जूड़ती है तो वो बनाती है tissues ठीक है the group of cells that are similar in structure and work together to achieve a particular function forms a tissue तो structure और function दोनों में same हो cell तो वो जब cells combine होती है तो बनाती है tissue ठीक है अब बहुत ही कमाल का structure ग्राप बता सकत अगर ना मतलब मतलब मालों 3-4 group हो गया एससे तो 3-4 groups से ने क्या बना दीक एक class बना दी ऐसे class 5-6 classes हो गई तो उन्होंने क्या बना दी है एक section बना दिया फिर उस section को अगर मैं ऐसे धेर सारे sections combine कर तो एक block बन गया फिर ऐसे 3-4 block को combine कर दो तो एक पूरा school बन गया ठीक है तो ऐसे करते करते क्या होता है कि भाई, जो cells है, इनको जब मैं combine करूए, जो combination of cells है, वो बन जाएंगे tissue, combination of tissue बन जाएंगे organ, combination of organs, मतलब इसे कि tissue से organ, let's say organ मतलब पेट, stomach क्या है, stomach क्या है, एक organ है, ठीक है, तो ये stomach, मतलब stomach के अंदर जो cells है, जो tissues है, वो same type, same function करना ले, उस मतलब अगर मैं दिल की बात करूए, तो दिल के अंदर जितनी भी cells है, जितनी भी tissues है, mainly tissues है, वो एक तरीके का काम कर रहे होते है, almost, ठीक है, बिल्कुल exactly same, नहीं बटा, एक तरीके का काम कर रहे होते है, at least digestion दो नहीं कर रहे होते है न, दिल के cells, ठीक है, तो ये चीज समझ पर respirator system हो गया, तो उसमें 3-4 organ आगया, पर हमारा nervous system हो गया, तो ये सारे organ system के combination से बनी, एक human body, ठीक है, चलो, बहुत ही बड़ी है, इतना clear है, अब देखते हैं, बाई, types of tissues, देखो, यहीं पर हमारा chapter start होता है, यहीं पर हमारा chapter खतम होता है, इससे ज़्यादा नहीं कुछ है, और इससे कम देख में कुछ नहीं है, तो तुम लोगों को यहां से जो भी मताने वालो, वो ध्यान से सुनना है, और याद करते जाना है, याद अगर तुम लोगों नहीं होता है, तो तुम एक बार इंसाटे रीट कर लेना है, क्योंकि add the end है, यहीं, ठीक है, नाम कि टिशूस होते है, simple से बात है, plant tissues, animal tissues, अब मैं ताहस कर रहा हुँ, मुझे पता नहीं, बट बहुत basic सी चीज है, कि animals क्यों होगा है, प्लांट सी होगा है, अब basic सी चीज, जलो, देखो ही मत इसको, तुमको क्या लगता है, कि basic difference क्या होगा, plant tissue और animal tissue में, क्या, सब जब से basic difference क्या होना चीज, कि animals जो है, वो दौड सकते हैं, चल सकते हैं, और plant बिचार, एक जगे घढ़े रहते हैं, तो उनके जो tissues है, जो animals के, वो mainly किस तरीके से designed है, दौड ने भागने के, मतलब चलने फिर ने के, लोको मोशन के, जिसको हम बोलता है, लोको मोशन, मतलब यहां स से वहाँ जाना, ठीक है, घूम फिर सकते हैं, और plants की mainly किस तरीके से designed हैं, ताकि वो अपना खुद का खाना बना सकें, ठीक है, अपने अंदर खाना ट्रांस्पोर्ट कर सकें, क्योंकि humans के पास में capability हैं, कि वो खाना मंगा सकते हैं, पर plants अज़ा नहीं कर सकते हैं, plants का zometo अनिमल टिशूस को कुछ टाइप से होता हैं, उन दोनों टाइपस जो होता है, मतलब plant टिशूस और animal टिशूस वो ही हमको पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ इसमें plant टिशूस और animal टिशूस के टाइप से ही पढ़ना है, और जो इसमें basic फंडियों सारे में तुम लोग बता बड़ जहां भी तुमको लगता है कि तुम्हें याद करना ही पढ़ेगा, at any cost, ठीके, मतलब जितना समझ सकते होतना समझ आएगा, बायो जो है, इसलिए किसी को पसंद नहीं आता, कि किसमें रटना पढ़ता है, but no offense, ठीके, तुम लोग बायो पसंद बहुत इच्छी बा प्लांट के बाद करें, तो प्लांट के नदर तुमको दिखता है कुछ चीज़े जो पर्मानेट होती होगी, जैसे खाने का आना जाना, ठीके, अब यह तो पर्मानेट ली चलेगा, प्लांट जब छोटा है तब बड़ा है तब पर कुछ टीशू ऐसे होंगे, जो कि उसक मैरिस्टेमेटिक टीशू is growth टीशू, ये growth में काम आता है, ये growth में काम आता है, जब हमारा plant ग्रो हो जाता है, तो वो सारे टीशू पर्मानेट इस्यू बन जाएंगे, और कुछ टीशू जय से होंगे, जो कि बचपन से ही plant के अंदर होते हैं, जो कि बहुत important होते हैं, जै systematic tissue वो है, जो की growth में help करते हैं, जो बढ़ते हैं, ठीके, अब systematic shoot के अंदर आते हैं, तीन टाइप के, यह याद, नाम तुम लोगों को याद रखने, मैं तुम लोगों समझाते जाओंगा, बट यह जो अगर तुम लोगों चार्ट इतना याद रख लिया, एक बिल्कुल याद कर ले, एक बिल्कुल map set कर ले दिमाग में, तो मैं तुम ल के अंदर था तुम प्लाण टिशू के अंदर देखो, अब जैसे मेरी मेरिस्टिम्टिक के तीन टीप होए, अब परमनेंट टिशू के दो टाइप्स होते हैं, और उनके फडर अलग अलग टाइप्स होते हैं, जो भी काम के लिए नेसेसरी हैं वो, ठीक है, चलोँड तो और फिर complex tissues के अंदर हमार पास में दो main चीज़ आते जायलम और फ्लोम में यह देखो जायलम के अंदर है पांच चीज़े और फ्लोम के अंदर है चार चीज़े हैं ठीक है अब आगे बढ़ते हैं सबसे पर बात करते हैं सबसे अच्छी खास बात इनकी यह है कि खुद को डिवाइड कर सकते हैं ठीक है मतलब खुद को डिवाइड करकरके मतलब देखो अपने आप तो सैल बनेगी यह तो हमको पता है पिसले चाप्टर में देखा था सेल जो है वो सेल सी बनेगी सेल डिवाइड हो के तो यहाँ प बढ़ रहा है तो उसकी जो branches भी बढ़ रही है और branches बढ़ रही है तो उसकी जो distance है मतलब मालों कि दो branches के बीच के जो distance है वो भी बढ़ रही है ठीक है मतलब अगर कोई plant छोटा है और उसके जो दो branches के बीच में distance बस इतनी सी है तो बढ़ा होने के बाद हो सकता है कि जो distance इत यह जो हमारे जो उपर का stem है, या जो shoot है, इसकी height बढ़ाने में, और नीचे roots को बढ़ाने में, ठीके, तो यह बिल्कुल किस पे होता है, end पे होता है, plant के, और यह end पे होता है, इस लेम उसको बोलते है, is at the apex, या फिर इसको बोलते है, apex से नाम है, apical meristum, apical meristum, जो की हमार height में grow करता है, height में help करता है, ठीके, उपर और नीचे grow करने में help करता है, ठीके, फिर, lateral meristum जो है, वो यहाँ पे होता है, कहां होता है, यहाँ पे, इस type से होता है, लेटर, यह ला और फिगर देख लो, तुम यहाँ पर apical meristum है, और यह जो है, यह जो है, यह हमारी plant की width बढ़ाने में, यह फिर girth बढ़ाने में help करता है, girth G-I-R-T-H, ठीके, यह हमारे plant की width बढ़ाने में मदद करता है, तो plant ऐसे भी बढ़ रहा है, अब जो branches, यहाँ पर तुम देख सकते हो, कि यह पत्ते पत्ते हैं, तो यह पर जो पत्ते लगे हुए हैं, उनको हम बोलते इंटर कहले, उस portion को बोलते है, node, node किसको बोलते है, जहाँ पर से यह पत्ता निकल रहा है, स्टेम पर वो point यह पॉइंट है, यह point है, इस portion को हम बोलते है, या फिर यह इस जगे को हम बोलते है, इंटर कैलरी, अब interकैलरी मेरे stem क्या करता है, जो दो nodes हैं, जैसे कि यह बीच में जो distance है वो बढ़ाने का काम कोन करता है intercalary meristum वरना तुम खुछ imagine करके देखो कि plant तो बढ़ गया पर जो दो branches थी वहीं के वहीं पास-पास ही रह गई अब जैसे छोटा plant है तो समझ में आता है कि इतनी पास-पास branches है पर अगर बहुत बढ़ा हो गया तो यह distance थोड़ी बढ़ी जाएगे न obviously है ना साखाओं के बीच की distance जो है वो बढ़ी जाएगे तो वो काम कोन करता है intercalary meristum बहुत ही बढ़ी है तो यह meristumatic tissue बता जल गया चलो फिर रिवाइज करते हैं बार-बार रिवाइज कर रहाते होंगा plant tissue के अंदर है meristumatic tissue meristumatic के अंदर है epical, epical जो कि होता है top मतब ends पे या तो top में या फिर बिल्कुल bottom पे तो यह हमारा जो shoot है या फिर जो stem है उसकी height बढ़ाएगा और root की भी height मीचे बढ़ाएगा तो यह बिल्कुल plant को खीच रहा होता है फिर lateral meristum जो है वो हमारे plant को ऐसे खीच रहा होता है ऐसे बढ़ा रहा होता है और intercalorie meristum जो है वो intercalories में growth की help करता है ठीके, चलो बहुत ही बड़े अब देखते है permanent tissue permanent tissue के अंदर सबसे पहले आता है simple permanent tissues simple permanent tissues वो होते हैं जो की same type of cells से बने होते हैं ठीके, तो parent काईम हो गया colon काईम हो गया, scleran काईम हो गया तीन टैप के जो tissues होते हैं ये तीनों same type के cells से बने हुए हैं ठीके, चलो, अब इन के जैसे हमने पिछले chapter में देखा था तो, क्योंकि 8 दिन तुमको याद करना है पर मैं सिर्फ ऐसा तुमको पढ़ा के छोड़ने नहीं वाला हूं मैं तुम लोगों को याद करने के भी टेक्निक बताऊंगा भाई, PCS बता है क्या होता है ठीक है, PCS का exam दिया था मैंने तुम नगर फिल्म देखे हो तो, कौनसी फिल्म का डालोगे तुम बता देखे हो तो PCS याद रख लो बस ठीक है एक बार PCS याद रख लिया इसके बाद में बस तुमको याद रखना है ठीक है, तो PCS, पेरेंकाइमा, कॉलनकाइमा, स्कलेरंकाइमा पेरेंकाइमा सबसे ज़ादा इंटरसेल्यूरर स्पेसे होती है मतलब जो पेरेंकाइमा का टिश्यू है उसके अंदर जो सेल्स हैं, उसके बीच में जो स्पेसे हैं कि intercellular spaces, the distance, the space between the cells, वो सबसे जाधा होती है, किसमे P में, यानि कि parent काइमा में, फिर colon काइमा में उससे थोड़ी सी कम होती है, और scleran काइमा में बिल्कुल spaces नहीं होती है, यह पहला difference जाद हो गया, ठीक है, large intercellular spaces, little intercellular spaces, और तीसरे में कहा है, cells are long, narrow, और इसकी जो walls होती है, बहुत थिक होती है, जो cell की जो walls है, वो बहुत थिक होती है, cell wall होती है, हम सबको पता है, plant tissues के अंदर, plant cell के अंदर cell wall होती है, हमने पिछली चप्टर में बढ़ा था, जो कि animal cells के अंदर नहीं होती है, ठीक है, तो cells जो है उसक हमने देख ले कि walls इसकी काफी थिक होती है, तो comparatively क्या हुआ, कि भाई इसकी जो walls है, thin है, इसकी walls जो है, वो corners पे comparatively थिक है, और इसकी जो walls है, वो तो काफी थिक है, इसमें intercellular spaces काफी जादा है, इसमें intercellular spaces काम है, ठीक है, यह time stamp note करना, description में, और बताना, कि तुम यहां तक देख रहे थे, ठीक है, और यहां पर क्या हो अब, और यह जो है, यह क्या हो गया, इसमें, स्याद जो है, वो काफी थिक है, और इसमें कोई spaces नहीं, पिर लिविंग, लिविंग, डेड, मतब शूरू के दो लिविंग है, और तीसरा वाला, डेड है, ऐसे करके याद कर food store करना, main list का function है, food को store करना, and mechanical support, तो जो भी खाना बनता है, वो parent कायमा के पास आया था, कि लोग, तुम लोग store कर लो, कॉलन कायमा का क्या का में, flexibility देने का, flexibility मतलब तुम देते हैं, को कि यसे plant होता है, तो plant को तुम ऐसे तोड़ते हो, अगर मालो पत्ती को तोड़ते हो, तो एकदम से करके बाहर नहीं आएगी, थोड़ा सा ऐसे ऐसे करना पड़ेगा तुमको, तो वो जो flexibility है, वो कौन दे र कर सकते हो, ठीक है, अब parent कायमा के अनदर, parent कायमा के अनदर, मतलब वो parent कायमा जिसके अनदर chlorophyll present होते। जिसके हम food storage के बात करें आप तो प्यूच parent कायमा, एसे होते हैं, जिनके अनदर chlorophyll stored होता है, उनको हो बोलते है, chlor Academia और मिला हुआ। जितने भी फ्लोटिंग वाला है उनमें air enchyma help करता है तो ऐसे पर अब वापस से देखो parent kyma, call enchyma, scler enchyma PCS, ठीक है intercellular spaces समझ में आ गई, living, living, dead ठीक है, food storage, flexibility और hardness and stiffness, SS stiffness, stiffness, ठीक है, अब यहाँ पर parent kyma के अंदर दो और चीज़े होती जो कि होती है, chlor enchyma और air enchyma वैसा parent kyma, जिसके अंदर chlorophyll present है, उसको मैं chlor enchyma बोलूँगा और वैसा parent kyma, जिसके अंदर air spaces filled है, उसको मैं air enchyma बोलूँगा air enchyma जो है, वो floating वाले plant से मदद करता है, ठीक है, यह तो उड़ने वाला हो गया मैं floating वाले की बात कर रहा था, चलो, बहुत ही बढ़ा एक और इसमें type होता है, जो कि होता है protective, तो simple, simple tissues है simple permanent tissues है, अब देखो, यह 3 नो permanent होगा है तुम ध्यान से सोचो, देखो function के इसाफ से देखो obviously food storage तो हमेशा से होनी चाहिए है प्लांट में, तो parent काई में तो लगए लगए हो, फिर flexibility हमेशा से चाहिए थी plant हो, बचपन से लगए बढ़े होने तो भी permanent हो गया फिर hardness and stiffness हमेशा से चाहिए थी तो यह भी permanent हो गया ठीक है, protective जो है, protective भी किसमें आता, simple में आता, protective यह चौथा type है तो protective क्या होता है? यह epidermis होता है, epidermis एक ऐसा, एक ऐसी cell, देखो एक type की cell होती है, जिससे एक tissue बनता है अब वो जो tissue, जो protective tissue है, उसको हम epidermis बोलता है, अब जो epidermis है, वो पूरे plant पे एक चादर की तरह बिचा होता है पूरे प्लांट पे चादर की तरह बीछा होता है, जो कि उसको काफी सारी चीज़े से help करता है, मतलब पहली बात तो यह है, कि वो प्लांट को outer और inner environment को बीच में differentiate करता है, मतलब एक परदा लगाता है, ठीक है, तो इसके देख लो, this is usually made of single type of cells, in some plants, in very dry habitats, epidermis जो है, वो प्लांट को, ठीक है, और it protects all the parts of the plant, तो देखो, the entire surface of plant has an outer covering epidermis, तो बाहर की covering होती है, epidermis, यहाँ पर तुम देख सकते हो, और यह देखो, यह गाड़सल तुमको देखेंगी, यह stomata वाला portion है, हाला कि यह जादा चीज़े तुम लोगों को आगे और पढ़ने को मिलेगी, अभी के लिए जितना हमारे जरूरा सब दता रहा हो तुमें, ठीक है, तो अगेर, प्लांट टिशुस में कहा के देखेंगे, हमने मेरिस्टमाटिक देखेंगे, अपिकल, लेटरल, इंटर के रहे दी, फिर पर्मनेंट टिशुस के अंदर, सिंपल देखेंगे, पैरन काइ इनका सबसे important function होता है, conduct करना, जैसे electricity conduct करना, मतलब, electricity को यहां से वहां पहुचाना, मतलब, किसी चीज़ को यहां से उठा के वहां तक पहुचाने का काम जो है, वो यह complex permanent tissues करते हैं, अब इनको complex क्यों बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं, क्योंकि xylem और phloem के अंदर, same type of cells न को पढ़ना है, ज्यादा detail में नहीं पढ़ना, जितना जरूरी उतना ही पढ़ना है, तो xylem और phloem उंको समझ में आगे हैं आपर, दो types of complex permanent tissues है, अब xylem जो है, वो क्या काम करता है, xylem जो है, water और minerals transport करता है, ठीक है, यह बात याद रखता है, phloem, ph, देखो, पहली बात है, ठीक है, बहुत सारी, मैं तुमको ऐसे जो, जो बाते समें लिखी हो है, बहुत लॉजिक तरीके से बता रहा हूँ, जैसे कि मैं ने इंटर-कैलरी बताई थी, तो मुझे मेरे टाइम पे बढ़रा confusion हो था, इंटर-कैलरी समाजने में, पर अभी तुम लोगो समझ में आ इस वाली पती ने जो खाना बना है, इसको यह उपर पहुंचाएगी, और इस वाली पती ने जो खाना बना है, यह उपर तो पहुंचाएगी, तो यह नीचे नीचे पहुंचाएगी, मतलब कि जो खाने का आना जाना है, वो उपर की तरफ भी चल रहा और नीचे की तरफ मतलब यह सिर्फ एक डिरेक्शन में काम करें कि obviously जो पानी है यह जो मिनरल से वह plant को हवा से थो मिलेंगे नहीं तैरते हैं हावा से उनको बस क्लोरोफिल मिलेगा मतलब वह भी तुम प्लाइट से मिलेगा तो फोटोसंथेजिस से फूड बनाएंगे तो फूड तो उपर तक पहुंचेंगे, तो यह Xylem जो है, यूनि डिरेक्षनल होता है, अब अगर हम Xylem की बात करते हैं, Xylem हमारे पास में 4 main types होते हैं, Xylem track aids, Xylem vessels, Xylem parenchyme और Xylem fibers, ठीके, अब देखो, यह स्ट्रक्चर तुम देख सकते हैं, ठीके, यह जो basic structure है, इनके diagram तुम याद कर ले वेसल तो कर दिखी रहा है, वेसल मतलब वेसल जैसे होता है, जैसे वेसल होते है, जैसे glass होता है, उस type का दिख रहा है, ठीके, तो ऐसे समझ वाज़ेगा, अब track aids और वेसल है, यह दोनों almost similar काम करते हैं, क्या क्या similar काम करते हैं, these are thick dead cells, तो Xylem के अंदर, जो track aids और वेसल ह यह दोनों dead cells होती है, इनका जो structure है, tubular है, देखो, track aids और वेसल, दोनों का tube type का structure है, tube जैसे दिख रहे हैं, है ना, pipe जैसे दिख रहे हैं, पानी फेक सकते हैं इसके अंदर से, देखे, और तीसरा के है, transport water and minerals vertically, समझा है, तो यह tube जैसे दिख रहे हैं, तो यहाँ से पानी उ function हमने देखा था न, क्या था, parent camera function क्या था, यह देखो, यहाँ पर लिखा है, parent camera का food store है, तो जैलम के अंदर भी एक parent camera होता है, तो basically simple tissues में, 3 simple tissues है, मतलब जिन में same type of cells होती है, तो यहाँ पर जब multiple type of cells है, तो parent camera भी हो सकता है, ठीक है, तो parent camera क्या कह रहा है, यहाँ पर जैल पर पते हैं, जो यहाँ पर और फल, fruit वगरा हैं, उनको भी तो देना है, तो यहीं कहीं जो horizontal लगेगा, जैसे कि तुम देखो, for example, जैसे कि यहाँ से यहाँ पानी उपर गया, अब अगर इस stem को देना है, तो stem के लिए तो मुझे थोड़ा सा horizontal जाना ही पड़ेगा न, ठीक अब तुम तुमारा काम करें, तो भाई, जैलम है, इन चार main, इन चार main constituent से बनता है, जो कि अपना-अपना काम करता है, ठीक है, जैसे कि यह उपर ले आने का काम कर रहा है, फिर साइड में देने का काम कर रहा है, प्लस स्टोर करने काम कर रहा है, और जैलम fiber जो support कर रहा ह फ्लोएम का यहां पर figure दे रखा, फ्लोएम का सिर्फ एक ही figure दे रखा तुमको, यह NCRT के उठाया है, मैंने इधर दर के नहीं उठाया है, मैं यह सोचा थे कि NCRT जीतना करें उतना अच्छा, क्योंकि ADDIAN हमारे लिए जो useful है, वो तो NCRT है, ठीक है, चलो, तो फ्लोएम का अ Seev Cells, Seev Tupes, So Seev Tups की बात कर लाए, तो almost similar सी चीज़ है, Tubular Cells with Perforated Vos, मालब जो Seev Tupes, These are Tubular Cells, जैसे Tube यहां पर बने है, तो Tube तुमको देख सकता है पर, Seeve Tupes दिखा रहा है तो, एक तो Tube से Tubular है, तो Tube जैसा दिख रहा है, है ना, and these are Perforater, मालब इसमें छोटे-छोटे- और नुटरेंट और शुगर ट्रांसपोर्ट करने काम को न करता है सीव टूबस सेव तो नाम सजेस्ट कर रहा है कंपैनियन का काम करता है दोस्त का काम करते हैं तो यह में हमारे सीव टूबस है इनको कंपैनियन देने का काम करते हैं फिर फिर फ्लोयम फाइबर्स के अगयन फिर से आगए तो फिर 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 हैं तो फिर फिर जो हैं अगयन डिद सेल जै से जैल म के अंदर यह डड़ सेल वह ली नियूँग सेल है और यहां पर सारी Powえば यहाँ पर सब लिविंग है सिर्फ फाइबर्स को छोड़के इतना क्लियर है तो फाइबर्स डेडर पर इंदर सब लिविंग है सिर्फ fibers को छोड़के और xylem के अंदर सब dead हैं सिर्फ parenchyma को छोड़के ठीक है कि parenchyma तो living जी होगा ठीक है तो यह क्या कर रहा है प्रोवैड flexibility अना flexibility दे रहा है और मतलब obviously flexibility लगए कि खाना ट्रांसपोर्ट हो रहा तो और phloem parenchyma यह कहा है stores starch and proteins तो अगे इसका storage काम है तो और यहां पर arrow उपर निचे उपर निचे उपर निचे ठीक है तो यह water and minerals transport कर रहा है और water and food ट्रांसपोर्ट कर रहा है water मतलब वही minerals sorry water and food मतलब sugar वगगर है इसा नहीं कि पानी में ले रहा है तो थोड़ा सा पानी ने ले सकता मतलब जो जरूरी है उसके हिसाप से ठीक है व cells having no end walls between them cells की कोई end walls नहीं और यहां पर cells की end walls और यहां पर perforations भी है ठीक है चलो यह हला कि दो तिन पॉइंट जादा है पट सिल काम में आ सकते हैं अब देखते हैं animal tissues तो plant tissues का पूरा हमारा portion था यहां पर complete हो गया अब animal tissues की बात करेंगे अब यहां पर हम जादा detail में बात नहीं करेंगे यहां पर हम सिर्फ नाम देखेंगे उनका structure देखेंगे और जादा कुछ चर्चा यहां पर नहीं होगी बट जो भी है तुम लोगों को एक बार इसको read करना ही करना है तुमको लगए तो बहुत ही छोटा सा देश में कुछ था ही नहीं तो हां actually देखो अगर अब इसके अंदर मेंली चार टाइप्स होते है एपिथीलियल मस्कूलर कनेक्टिव और नर्वस मेंली यह जो नाम है वो सजेस्ट करते हैं तो इतना समझ में उतना समझो फिर मैं तुम लोगों को आगे बताऊंगा ठीक है यह हम मैं मैं ऐसी करता हूं कि इतना तुम लोग कनेक्टिव समझ में रहा है कि दो चीजों को कनेक्ट कर रहे हैं कहीना कहीं से कैसे दो चीजों को कनेक्ट कर रहे हैं फिर कुछ चीज ट्रांस्पोर्ट हो रही तो कनेक्शन हो रहा है कहीना कहीना कहीन है क्योंकि बॉड़ी के अंदर सब चीज़े अलग अलग है जैसे कि ह हाट यहाँ पे और स्टमक यहाँ पे बट डेफिनिटली न अगर भाई देखो कही न कई connection तो लिए ठीक है तो यहाँ पर गर कुछ होगा दिल में तो थोड़ा सवार पेड में भी होगा पेड में तो दिल में भी होगा ठीक है तो थोड़ा सा connection तो रेता μέal कौन बनाता है, connective tissues, इतना समझ जा रहा है, बहुत ही vague example, लहुत ही layman भाष्या में example दे रहा हूँ, nervous, समझ में आ रहा है, nervous वो नहीं कि शर्मा आ गए, वो वाला nervous नहीं, nervous मतलब, जो nerves है हमारा, दिमाग का पूरा का पूरा जाल है, और जितनी भी nerves है, कि भाई, मुझे आपर नाम देख लो, तो squamous, cuboidal, columnar, ciliated और glandular, ठीके, देखो, squamous, मैं तुमको बता तो, squamous मतलब squack, अब ये कैसे बता हूँ, तुमको, squack मतलब ऐसा, बिल्कुल, sheet type समझ सकते हो, cuboidal मतलब, cuboids, अभी मैं तुम लोगों को एक idea दे रहा हूँता है, कि जब आगे बता हूँ, तो, तुम लोगों को easy लगे, तो, उमको बिल्कुल ऐसा नया ना लगे, क्योंकि का होता है, कोई भी जीस, हमने थर्ड़ी सी भी सुनी होते हूँ, तो, हमको बहुत अच्छे से relate करने को help हो जाती है, ठीक है, तो, keyword, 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 cubes, cubes, columns, columns, ऐसे, जो, columns होते हैं, बड़े-बड़े तो, glandular tissue समझ में आगए, तो, glands कौन-कौन सां तो, उमको पता है, जिसे के sweat gland है, तो, sweat secret होता है, तो, अलग-अलग glands होता है, तो, यह तो, उमको पता है, ठीक है, इतना basic basic भास्चा clear है, अब आगे और बताऊंगा, तुमको detail में, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है, muscular के अंदर cardiac attack आगया, तो, क्या हो गया, heart attack आगया, ठीक है, तो, cardiac मतलब, heart muscles, दिल से जुड़ी, ठीक है, फिर, straighted और smooth, अब यह दो चीज़े, अब इसके अंदर तुम पहले, मतलब भली बात में समझना, function समझ लो, voluntary और involuntary का मतलब क्या होता, देखो, कुछ ऐसी cells होती है, कुछ ऐस अपनी इच्छा से, तो, मेरे इच्चा है, मुझे चले ना है, तो, मि चल काूंगा, तो, ये सारी जितने भी, टीशू선, जो भी मेरे चलने में help करेंगके, यहां पर मैरे हाथ के जितनी muscles हैं, ठीक है, फिर, पैर के जितनी muscles हैं, ठीक है, फिर, यह जो, यह जो, यह बार- लाँ बर ऐसा है यह जितनी मसल्स यह सब चलने में एमकर रहे हैं तो यह सब रहे हैं foreign अपनी मर्जी से हिला सकता हूँ, अपनी मर्जी से चला सकता हूँ, और involuntary मतलब क्या होता है, involuntary मतलब जैसे दिल है, तो अब दिल के अंदर muscles है, पर मेरी इच्छा से नहीं चले हैं, और मैंने सोचा कि एर एक नट, रुको, रुको, तो ऐसा रुख तो गई नहीं दोडग हाट जो है, वो काम करेगा, irrespective of what I want, ठीक है, पेट जो है, वो अपना काम करेगा, intestines अपना काम करेगी, दिमाग अपना काम करेगा, ठीक है, तो यह involuntary muscles हो गई, सारी के सारी, चलो, बहुत ही बड़िया, connective में देखो, connective मतलब कहीं कहीं connective करे तो इसे blood है, तो blood भी एक connective blood का कुछ sense तो होना चाहिए, जब लेती थोड़ी एक liquid flow कर रहा है, पूरी body में यहां से, कि मजा आ रहा है, चलो, थोड़ी गुदगुदी होगी, वैसा तो नहीं कर रहा है, कुछ ना कुछ काम तो होगा, उसका, कुछ ना कुछ ट्रांसपोर्ट तो कर रहा होगा, तो blood ज epithelial tissues जो है, वो जो covering और protective tissues होते हैं, जो कि cover कर रहे होते हैं, स्किन को, mainly, जो cover करने वाले tissues होते हैं, उनको हम बोलते है, epithelial tissues, ठीके, they cover most organs and cavities within the body, सिर्फ skin की बात नहीं कर रहा हूं, organs की बात कर रहा हूं, जैसे अब मेरा पेट है, तो यह पेट को बाहर निकाल लो, तो तो पेट की जो inner walls है, अंदर की side की जो walls है, वो भी covered होगे, एक tissues है, एक protective tissues है, बाहर वाले भी covered होगे, ठीके, तो these covers most organs and cavities within the body, it also forms a barrier to keep different body systems separate, है ना, मतलब से कि पेट जो है, वो intestine के अंदर ना घुझ जा है, ठीके, तो यह थोड़ा separation maintained रहे, तो वो epithelial tissues उसका काम करते है ठीक है, और they are tightly packed, obviously, tightly packed ही रहना पड़ेगा उनको, ठाकि जो बिल्कुल अच्छी तरीके से protection हो पाई, ठीक है, इसके में चार्ट से वो देख लो, simple squamers, simple squamers, simple sheet type structures, ठीक है, sheet type structures, यहाँ पर तुम देखोगे, तो भाई, ऐसा कुछ पर्टिक्लर ऐसा arrangement नहीं है, ऐसा simple तरी little issues, तो keyword L में क्या होगा, देखो, cubes के form में दिख रहे हैं तुमको, यह जो cell से, चोटी-चोटी cell से, cubes के form में दिख रहे हैं, और यहाँ पर तुम देखो, blue-blue अरगा का है, this is nucleus, this is nucleus, ठीक है, फिर simple columnar, columnar के अंदर देखो, क्या है, columns की तरह खड़ा है, और stratified, stratified मतलब कि द different layers, तो यहाँ पर तुम देखो, यह एक layer, दूसरी layer, तीसरी layer, यह सब अलग-अलग तरीक से packed है, but these are in the form of layers, एक, दो, तीन, चार, पांचे, simple columnar देखो, तो ऐसी कोई layers नहीं, बस ऐसे खड़े हैं, ठीक है, तो यह इसको, इसको हम बोलते है, stratations, और stratations के थूरू इसका ना टीशू है, तो इसके अंदर, जब hair-like structures होते हैं, ओपर, hair-like structures है, देखो, इस type के, देखो, इस दिख रहे हैं, पर hair-like structures है, यह अगर होते हैं, तो इनको हम बोलते है, ciliya, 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 ciliated epithelium, तो ciliya किस काम आता है, यह ज़्यादा detail में, तुम आगे पढ़ों के बढ़ों इसके अगर, basically, हमारा surface area increase हो जाता है, ठीक है, surface area increase हो जाता है, तो इसे मालो कि, absorb करना किसी चीज़ को, तो ज़्यादा area में absorb हो जाते हैं, let's say कि, भाई, कोई एक surface ऐसा है, अब इसके अंदर मुझे absorb करवाना किसी चीज़ को, तो इस इतनी area में हो पाईगे, पर let's say मैंने क सीधा रखा है, फिर एक thread को ऐसा, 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 ऐसा करके रख दिया, तो same जगे में pack हो गया वो, पर काम जाधा कौन सा करगा, absorption का वो, जो मैंने ऐसा, ऐसा, ऐसा करके रखाया, ठीक है, तो same काम से related कर रहा था, पर glandular epithelium एक जो अलग टैप का है, इसके अंदर के आता है, तो यहां से secret होता है, gland, ठीक है, these are secretary units, ठीक है, this is glandular epithelium, और यहां से secret होता है, और फिर duct के थू, duct मतलब जैसे AC duct होता है, तो AC duct के थू, AC के हवा निकलती है, तो वैसे यह duct के थू बाहर निकल जाता है, ठीक है, बहुत ही बड़ा, तो epithelium खतम हो गया, clear है, कुछ भी यह मैंने ऐसा कर दिया, तो मैंने कहें कि अपनी muscles को contract कर लिया, ठीक है, body नहीं दिखा रहा, पर contract कर लिया, और इसे छोड़ दी, तो क्या करते है, relax कर दिया, तो this helps in contraction relaxation, and due to, क्यों होता ऐसा, इसमें ऐसा क्या है, जो contract and relax कर सकता है, इसमें है बाई, contractile proteins, इसमें क्या है, contractile प्रोटेंस, यह नाम याद आख लो, important नाम है, contractile proteins, contractile proteins होने के कारण, यह, मतलब, contract और relax कर सकता है, अब देखो, तीन टाइप की चीज़, आप देखो, यह मैंने बहुत ही बड़ी डाइगराम रूदा तुमारे लिए, जिसके अंदर तीनों चीज़ एक साल समझ में आ ज करते हैं, तो यहां पर तुम देख सकते हो, इसका structure कैसा, cylindrical है, और यह multi-nucleated है, इसमें 3 nucleus दिख रहे हैं तुमको, मतलब, ऐसा तो multi-nucleated मतलब, तीन नहीं बहुत हर हो सकते हैं, बट यहां पर तुम देख सकते हो, कि एक ही cell के अंदर multi-nucleus है, multi-nucleated है, these are cylindrical, cylindrical shape में strated, strated मतलब, अभी देखाता हैं, stratations होते हैं, मतलब की layers के form में होते हैं, ठीक है, unbranch क्या, कोई branch दिख रहे हैं, आप नहीं दिख रही है, ठीक है, और voluntary, यह चीज़ हो जागी, तो चार qualities है, इन चार के बीच में हम difference देखेंगे, कि cylindrical है, हाँ यह cylindrical है, strated है, मतलब layers के form म दिखता, तो ऐसे नाम याद रखलो, smooth muscle cell के होता है, this is spindle shaped, unstreated, मतलब, यह layers के form में होते हैं, इसे, उल्टे सीधी रह सकती है, मतलब, ऐसे, proper, एक उपर एक, एक उपर एक, जैसे हमने देखा था, stratations, इस टाइप का नहीं रहता है, इसका structure, फिर, uninucleated, एक ही nucleos, this is involuntary, obviously, इसले पर पेट कराइशन मेरे हाथ में नहीं है, और जो cardiac muscles है, सिर्फ दिल में होता है, obviously, cardiac से नाम समझ आगा, तो this is cylindrical, है ना, और this is branched, यह देखो, यहाँ पर branches दिख रहे हैं, जैसे कि यह कैसा बिल्कुल, proper, straight, cylinder जैसा दिख रहा था, यहाँ पर थोड़ी सी branches दिख रहे याने कि stomach की smooth cells और cardiac muscles है, वो दोनो unineucleated है, और जो मेरे हाथ में है, जो मैं अपने मर्जी से चला सकता हूँ, जो voluntary है, और वो कैसे हो गई, multi-nucleated होगई, ठीक है, फिर shape जो है वो तुम याद कर सकते हैं, आपर, shape तुम देख सकते हो, ठीक है, चलो, connective tissue, connective tissue की बात करते ह पहाम कैसे करता है, अब ऐसा तो नहीं कि तार जुड़े हो है, ठीक है, सिर्फ ऐसा तो नहीं कि तार जुड़े हो और बाकि पूरी बाड़ी में हवा भरी होई है, तो connective tissue की concept की होता है, ऐसा concept होता है, कि एक matrix, matrix चीज होती है, जो कि मानलों एक fluid हो गया, या fluid भी हो सकता है fluid के अंदर सब चीज हो गई, तो fluid है, उसको हम बोलेंगे matrix, अब उस matrix के अंदर बहुत सारी cells embedded कर रखे, जैसे blood है, तो blood के अंदर क्या है, blood के अंदर क्या है, हमारा जो plasma है, बलड के अंदर जो liquid वाला part है, या fluid वाला part है, जो कि हमको दिखता है, गीला गीला सा, वो होता है plasma, और उस plasma के अंदर बहुत सारी cells embedded होती है, तो basically जो main काम है, वो cells का है, पर plasma क्या काम कर रहे है, यहां से वाँ उसको ले के जाने का, तो plasma is like a matrix, plasma किसका का काम कर रहे है, matrix का का काम कर रहे है, और matrix एक medium बन गया, अब यह जो fluid है, जो plasma fluid है, वो क्या बन गया, एक medium बन गया, सारी के सारी cells का अपने अंदर ढोला, ऐसे मस्ट गोल लिया, और सब को आगे पीछे करने लगे, फिर सारी cells अपना काम कर रहे है, कुछ ट्रांसपोर्ट कर रहे है, फिर कुछ अलग काम कर रहे है, तो ऐसा गोल मिलने मतलब अपनी बहुता रहा हूं, मैं इसा लिख क्यों आना कि they mixed inside ऐसा नहीं होता, ठीक है, चला, the cells of connectivity are loosely packed and embedded in an intercellular matrix, ठीक है, the matrix में भी jelly-like fluid, मतलब matrix जोग जैली-like भी हो सकता है, jelly ऐसा हो सकता है, fluid हो सकता है, जैसे कि blood के case में होता है, dense हो सकता है, मतलब थो बहुत गाड़ा हो सकता है, फिर rigid भी हो सकता है, rigid मतलब, dense मतलब हमार rigid मतलब जैसे कि bone है, तो bone भी एक connective tissue ही है, bone भी क्या है, connective tissue ही है, ठीक है, चला, जैसे कि matrix एक medium समझ माएक है तुमको, यहाँ पर देखो, यह पूरा-पूरा blood देख रहा है, blood के अंदर ब्लड के अंदर बिल्कुल जहां क्या देख रहा है, कि blood कैसा होता, तो सिर्फ लाल क medium, this is the matrix, ठीक है, matrix अभी बता तुमको क्या होता है, अब इसके अंदर अलगल टाप की cells है, जैसे कि white blood cell हो गई, red blood cell हो गई, platelets हो गई, यह जो है, नीचे लिखा यह है, platelets, ठीक है, यह सारी चीज हो गई, तो यह सब किसके अंदर emitted है, उस matrix के अंदर emitted है, ठीक है, bone के कैस मे अब देखो, bone है, तो bone की बात, अगर मैं करूँ, तो bone के यहां पर क्या दिख रहा है तुमको, हमको यहां पर bone में दिख रहा है कि भई देखो, अब एक चीज बहुत important ध्यान से सुनना, हाँ, पहले बात तो बता दू कि bone के अंदर जो matrix होता होता है, calcium phosphate, बहुत अब एक च घीच चीज दिख रहे हैं, और यह bone दिख रहा हैं, तो muscle और bone को कोई एक चीज connect कर रही है, तो यह क्या है, connectivity शो क्या हो गया है, यह tendon, यह muscle को से और bone को connect कर रहा है, पर अगर तूम ध्वान से देखो यहां पर, तो societies, और यह जो bone है, इन दोनो bones को connect भी कर रहा है कुछ, देखो ये जो bone है अब ही देखो, मेरी बात हो नो, ये muscles से ये bone connect होई, हना, अब इस bone से again दूसरी bone connect होई, हना, ये दूसरी bone है तो bone से bone को कौन जोड़ रहा है, ligament जोड़ रहा है, ठीक है, तो अब बहुत important चीज यहां पर ध्यान रखो, कि भाईया, muscles को bone से जोड़ने वाला होता है tendon, और bones को bone से जोड़ने वाला होता है ligament, आप तुम इसको याद कर सकते हो, MTB या BLB, इस टाइब से, तो BLB अगर तुमने याद अख लिया, तो tendon अगर तुमको नहाम याद है, तो BLB मतलब कि ligament का करता, BLB, मतलब bone, ligament, bone, तो bone, फिर ligament आया, फिर bone, ligament ने एक bone को दूसरी bone से connect किया, फिर MTB, ठीक है, तो MTB मतलब tendon, muscle, M for muscle, तो muscle को tendon के थूँ, मतलब muscle जो है, वो bone से कैसे connect हो ही, tendon के थूँ, तो MTB, clear है इतना, इतना बहुत ही आसान से चीज़ थी है तो, ठीक है, चलो, इतना clear है, now, तो ये चीज़ आ रखना तुमको, अब bone के अंदर, अब bone भी है connectivity है, तो bone के अंदर जो matrix होता है, जो medium होता है, वो hard होता है, rigid होता है, ऐसे bone, ऐसे liquid, liquid होती नहीं, ठीक है, तो वो जो होता है, calcium phosphate, ठीक है, अच्छा, अब bone के अंदर, जैसे दो bones connect होई, है ना, अब जैसे दो bones अगर touch में है, तो बिल्कुल ऐसा तो होगा नहीं कि touch में होगा वरना bones घिसा दाएगी, है ना, तो उसके लिए बीच में होता है, cartilage, एक इसा articular cartilage जिसको हम बोलते हैं, तो यह basically क्या चीज होती है, यह थोड़ा सा smoothening का काम करता है, ठीक है, और एक और चीज, एक जो bone होती हो, बहुत important जिसको बोलते हैं, cartilage जिसको बोलते हैं, cartilage जिसे कान है, तो कान यह जो ना, है bone ही है, यह दिख रहा है तुमको, यह पूरी bone ही है, but this bone is थोड़ी flexible होते है, तो इसको हम cartilage bone बोलते हैं, तो यह हमारी cartilage हो गई, ऐसा समझो, ठीक है, चलो बहुत ही भी होता है, मतलब, जादा fat नहीं, एक limit में fat ज़रूँ है, ज़्यकि fat cells जो आपकी skin को काफी protect करते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर भी fat cells होंगी, सही थोड़ी थोड़ी, हर जेगे कोई ना, कोई cell होगी कि-ढम ठाकी 살, ठीक है, तो fat cells जो, यह फिर parade में भी होती है, यहाँ पर, ठीक है, तो fat cells जो हो है, उसका क्या system है, देखो, सबसली हाथ है, तो यहाँ पर यह fat cells कुछ इस type के दिखती हैं हमको, ठीक है, तो यह इस type में आया है और हमारी स्किन हो गई फिर ठीक है बाहर के तो यह देख लो इस टाइब का हमारा जो स्ट्रक्चर जो स्किन का थोड़ा सा कॉलम निकाल के हमने इसको जूम के वह इस टाइब का देख रहा है एक चीज और कि लिंफ जो है लिंफ भी आ गहने के इंपॉर्टन श्यूम तो बसे बाअ जो स्टाइब का था है बहुत है तो इसके ले घ्ले सिर्स्ट के नर्वस सीचु का काम क्या है this conduct signals in the form of electrical impulses तो electrical impulses के form में ही signals को transport करता है फिर conduct करता है यहां से वहां पहुंचाता है ठीक है brain तक पहुंचाता है यह तुमारी NCRT के ही शब्द है मेरे शब्द नहीं है ठीक है this is highly specialized for being stimulated and transmitting the stimulus very stimulated stimulus मतलब क्या stimulus जो instant action हो जैसे कि मैं ऐसा कर दो किसी के सामने तो एकदम समस्कार क्या हो कि चांटा पढ़ने वाले मारू ने पर वह एक पहला reaction होता है body का ठीक है वैसे जैसे कि मैंने किसी गरम चीज़ पहाता आगा तो यह जो मैंने किया this is my instant stimulus जो मेरे दिमाग में एकदम से instantly आए तो stimulus rapidly transfer होना बहुत जरूरी है क्योंकि मान लो कि let's say कि एक बहुत ही गरम cooker सामने रखा अब क्यों कि cooker में हमने खाना बना लिया बहुत अच्छा example देते हैं ठीक है अभी बोलते बोलते आगे cooker में हमने खाना बना लिया अब cooker को मैंने रख दिया side में cooker तो गरम ही है अब ममी ने खाना बना लिया अब मुझे पता नहीं कि cooker गरम है अब मान लो मैं cooker के पास गया और मैंने हाथ लगा के देखता हूं अब मैंने हाथ लगा और कुकर गरम लगा तो impulse or transfer ही मेरे brain तक दिमाग ने बोला कि हाथ अटा हो तो मैंने हाथ अटा लिया कि यह गरम यह तो पर मान लो कि ऐसा stimulus नहीं होता या फिर यह impulse transfer नहीं होती और मैं हाथ लगा कर रहा है मुझे मेरे दिमाग जो मेरा दिमाग जो signal नहीं दे रहा है इसको कि यह हाथ अटाओ तो मैं ऐसे हाथ लगा रखता और पर दो मिनिट बाद मेरा हाथ ही जलता पूरा का पूरा तो हाथ तो जलता ही जलता ना कि गरम तो ही वह देखो मुझे गरम लग रहा है this is different thing और वो actually गरम है this is different thing क यह कि अगर तुम देखो तो कुछ लोगों को ठंड जाधा लगती और कुछ लोगों को ठंड लगती पर थन्ड तो होतनी है ठीके तो वैसे ही अगर मैंने एक गरम कुकर को हाथ लगा तो मेरा हाथ तो जलेगा ही जलेगा अब मुझे जलन हो रही है कि य stolen हो रही है और यह इसी से रिलेट होती है, उसमें क्यों होता है कि आपके sensations कतम हो जाते हैं, तो अब गरम को touch कर रहो तो आपको feel नहीं होगा कि आप गरम चीज को touch कर रहो, तो वो नुकसान, तुम को बहुत अच्छी बात है, बहुत अची बात नहीं कि जिसमें sensations कता हो जाता है, body के, गरम ठंडे के, वो बिमारी कॉन से होती है, उसका exactly कुछ problem जो होती है, फिर syndrome को उसका नाम कहता हो, तो मुझे ने क्यों मेंट से बताओ, ठीक है, चलो, बहुत ही बढ़ी है, the brain, spinal cord and nerves are all composed of nervous tissue, तो brain, spinal cord, और बाकी जितनी भी nerves है, वो सब, तो basically structure के साब brain, head है, spinal cord, मतलब main जो काम कर, मतलब spinal cord बहुत important है, main यहां से सारी फिर branches निकल रहे हैं, ठीक है, the cells of the tissue are called nerve cells or neurons, तो जो nervous tissue है, इसकी जो cells है, इंकॉम क्या बोलता है, nerve cells या फिर neurons, तो यह cell जो होती है, मतलब nervous tissue है, nervous tissue के अंदर cells हुई, उन cells को क्या बोलता है, neurons बोलता है, अब इस neuron का structure देख लेते कि neuron दिखने में कैसा दिखता है, तो neuron दिखने में कुछ इस तरीका का दिखता है, ठीक है, यह हमारा neuron जो इस टाइप का दिखता है, यह एक neuron की cell, ऐसे धेर सारी neuron की cell बनके nervous tissue बनता है, और ऐसे धेर सारे nervous tissues मिलके, spinal cord, brain, और फिर बाकी के जो nerves है, वो बनाते हैं, ठीक है, nerves है, वो बनाते हैं, ठीक है, कैसा है सबसे बिला, देखो, nucleus है, पहले से देखो, यह कैसे जाड जासा दिख रहा है हमको, ठीक है, थाड़ा पेड जासा दिख रहा है, तो यह nervous, यह क्या है हमारा neuron है, neuron के अंदर यह क्या है, हमारा पास में nucleus है, अब nucleus के अंदर यह देखो, अलग-अलग ऐसे ball type की चीज़ें निकली हुई है, तो यह क्या हो गया, dendrite हो गया, यह dendrite हो गया, तो यह dendrite जो है, बेसिकलिए जो चोटे-चोटे impulse हैं, वो यहां से ट्रांसपोर्ट होते हैं, यहां से आया, जिसे मालनों, यहां से कोई, इस particular point से कोई impulse आया, तो यहां से गया, यहां से गया, यहां से गया, और फिर यहां से जाने के बाद में, यह यहां आ जाएगा इसकी तरफ, पीछे की तरफ, तो exon, exon क्यों होता है, this is the through the length, मतलब जो पूरी length है इसको हम बोलते है exon, जो हमारे nerve cell की, यह neuron की जो length उसको बोलते है exon, और फिर इसके बाद में end में, हमारे पास में same ऐसा हलका सा dendrite type का structure आया था, जिसको हम बोलते है nerve ending, तो यह देखो, यह अगे न ऐसा है, nerve ending की तरफ गया, और nerve ending से फिर यह दूसरे वाले neuron के अंदर चला गया, ठीक है, तो यह से करके हमारा पूरे जोह transport काम करता है, जो conduction काम करता है, तो with this, we come to the end of this video, I hope you guys really enjoyed it, हमारा bio जब समाब तो चुका है, within 24 hours, मतलब premiere के 24 hours के अंदर हमारा वा टार्गेट है, 1000 likes पूरे करने का, उसे जादा करने का, कि कि इतना तुम करी देखता है, बट फिर भी मैं एक बार, मुझे पता नहीं रदा कि कितना likes करें, मैं जादा देखता नहीं हूँ, पर still, जितना हो से कोतना हम करेंगे, और उसके बाद में, अगर तुम लगने बिदाख, इंस्सागर में फॉलोग मुझे, या फिर पढले.न को तो दोनों को फॉलो कर लो, डिस्रिप्शन में लिंक से, पढले.न, पढले.न, अगर दोनों को फॉलोग में लिंक से,